हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxPro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड Taxation की। एंड आज डिस्कस करने वाले हैं जीएसटी के फॉर्म्स के बारे में। बट उन फॉर्म्स को समझने से पहले कुछ क्वेश्चंस आपसे मैं पूछूंगा और आपको उन क्वेश्चंस के आंसर मुझे दे रहे हैं नीचे कमेंट सेक्शन में। कुछ टाइम पहले मैंने अपने कम्युनिटी सेक्शन में भी ये क्वेश्चन पूछे थे। तीन क्वेश्चंस हैं, तीनों का आंसर आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे दीजिएगा और इस पूरे का आंसर जो है, करेक्ट आंसर क्या है वो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, तो पूरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, छोटी सी वीडियो, ज़्यादा बड़ी नहीं है। पहला क्वेश्चन है, मिस्टर राज एक जीएसटी ऑफिसर हैं, has done the scrutiny of firm which was cancel six month back due to non filing of GST return. मतलब मिस्टर राज ने अपनी जीएसटी की रिटर्न फाइल नहीं की है, जिसकी वजह से छह महीने पहले मिस्टर राज का जीएसटी जो है वो कैंसिल हो चुका है। अगर मैं आपसे आज ये क्वेश्चन पूछूं कि क्या मिस्टर राज एक रजिस्टर्ड पर्सन है या एक अनरजिस्टर्ड पर्सन है, तो सिंपल आंसर है मिस्टर राज एक अनरजिस्टर्ड पर्सन है। आगे पढ़िए, during scrutiny mister Raj identify, अच्छा मिस्टर राज एक जीएसटी ऑफिसर है, sorry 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 mister Raj जो है वो जीएसटी ऑफिसर है, वो फर्म जो है वो फर्म अनरजिस्टर्ड फर्म है, मिस्टर राज तो एक जीएसटी ऑफिसर है। चलो, तो during the scrutiny mister Raj identify that firm is still running the business with cancel GST. मतलब आपके पास अगर जीएसटी नहीं है और आपकी टर्नओवर क्रॉस हो जाती है तो आप विदाउट जीएसटी अपने बिजनेस को रन नहीं कर सकते हैं, लेकिन इनको पता चला कि बिजनेस अभी भी रन हो रहा है and not paying the tax, तो मिस्टर राज बिजनेस तो रन कर रहे हैं जीएसटी कैंसिल होने के बाद भी, लेकिन गवर्नमेंट को टैक्स पे नहीं कर रहे हैं। टैक्स वो कलेक्ट भी कर रहे हैं बट गवर्नमेंट को पे नहीं कर रहे हैं। Mister Raj want to issue show cause notice to firm but he is confuse about the appropriate form which he need to issue. कौन सा फॉर्म उनको इशू करना चाहिए? तो एक बात तो क्लियर है कि स्क्रूटनी अगर हो रही है, असेसमेंट अगर हो रही है, तो असेसमेंट के जो फॉर्म्स होते हैं, आज फॉर्म्स के बारे में चर्चा करने वाले हैं, तो असेसमेंट के फॉर्म्स हमारे ASMT forms होते हैं। असेसमेंट की शॉर्ट फॉर्म होती है एएसएमटी, तो एएसएमटी का फॉर्म होगा तो इतना तो उनको पता है, बट फॉर्म का नंबर क्या होगा वो यहां पर आपके लिए क्वेश्चन है कि ASMT 10, 11, 12, 13 या 14, और 79% लोगों ने जो है 630 वोट आ चुके हैं जिन्होंने ASMT 10 बोला है। बट कौन सा सही है कौन सा गलत है वो अभी नहीं, वो वीडियो के लास्ट में पता चलेगा। आपको बताना है कि कौन सा फॉर्म करेक्ट है, ASMT 10, 11, 12, 13, 14। क्वेश्चन मैं सिंपली बता देता हूं, एक अनरजिस्टर्ड पर्सन को जीएसटी ऑफिसर कौन से असेसमेंट फॉर्म जो है उसको इश्यू करेगा उसकी स्क्रूटनी के लिए। सेकंड क्वेश्चन है, mister Rajkumar want to surrender his GST, which form mister Rajkumar need to file for application of cancellation of GST number. GST application cancel करने के लिए कौन सा फॉर्म मिस्टर राज को फाइल करना चाहिए? देखिए इस वीडियो को बिल्कुल भी लाइटली मत लीजिएगा, क्योंकि यहां पर मैं चलो एक हिंट दे देता हूं, 79% लोग गलत हैं। अब आपके पास ऑप्शन खाली ये चार बचे हैं, इसीलिए क्योंकि इतने लोगों ने गलत जवाब दिया, इसीलिए मुझे लगा कि मुझको एक फॉर्म्स के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बना करके आपको देनी चाहिए।
यहाँ पर भी अगर मैं बात करूँ तो आपके पास ऑप्शन है GST REG, registration से रिलेटेड फॉर्म है, कैंसिलेशन रजिस्ट्रेशन, तो वो REG के अंदर ही आता है। REG is a short form of registration. तो यहाँ पर आपको पाँच ऑप्शन दिए गए थे, REG 15, 16, 17, 18, 19। 65% लोगों ने बोला है REG 15 और 65% लोग यहाँ पर भी गलत हैं। आपके पास ऑप्शन अब बचे हैं खाली ये चार, इसमें से करेक्ट आंसर मुझे नीचे बताइएगा। क्योंकि इतने लोगों ने गलत आंसर दिया है इसीलिए मुझको ये वीडियो बनाने की जरूरत पड़ी है। आपको फॉर्म्स की पूरी लिस्ट मैं देने वाला हूँ, अभी वीडियो में बने रहिएगा और लास्ट में इसका करेक्ट आंसर भी आपको बताऊंगा। In which form you receive the acknowledgement of refund की एप्लीकेशन आपको कौन से उसमें मिलती है, RFD मतलब अब यहाँ पर क्वेश्चन ये नहीं है कि रिफंड की एप्लीकेशन आपको कौन से फॉर्म में डालनी होती है, क्वेश्चन ये है कि उसकी एक्नॉलेजमेंट आपको कौन से फॉर्म में मिलती है। थोड़ा सा क्वेश्चन को भी ध्यान से पढ़ा करो। तो यहाँ पर RFD 01, 2, 3, 4, 5 answer आप नीचे दीजिएगा। इन तीनों का ही आंसर मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज के सेशन में, जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूं, आपको ये लिस्ट में देने वाला हूं। हमारे लिस्ट मैंने प्रिपेयर की है, ये है GST Forms की पूरी की पूरी लिस्ट। अगर मैं आपसे पूछूं एक क्वेश्चन कि जीएसटी के अंदर आपको कितने फॉर्म्स पता है, तो आपके मुश्किल से मुश्किल 90% लोग जो है वो 10 से 12 फॉर्म ले पाएंगे। वो भी कौन कौन से मैं खुद बता देता हूँ, GSTR 1, 2A, 2B, GSTR 3B, GSTR 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9C, GSTR 10 और GSTR 11। इसके बाद रजिस्ट्रेशन के एक दो फॉर्म ले लो, ASMT के एक दो फॉर्म ले लो, रिफंड का एक दो फॉर्म ले लो, and that's all, that's done. इससे ज़्यादा आपको शायद ही किसी को पता हो, लेकिन लेकिन फॉर्म जो होते हैं मोर देन 50 फॉर्म्स हैं जीएसटी के अंदर, ज़्यादा भी हो सकते हैं, वैसे मैंने काउंट नहीं किए लेकिन 50 से ज़्यादा तो होंगे फॉर्म्स, और सारे ही फॉर्म्स इंपॉर्टेंट हैं। बहुत सारे आपके हर चैप्टर के जीएसटी एक्ट जो होता है वो पूरा चैप्टर में डिवाइड होता है, तो हर चैप्टर के वाइज आपके यहाँ पे फॉर्म्स होते हैं। ये फॉर्म कहाँ पे दिए होते हैं मैं आपको बता देता हूँ। देखिए एक हमारा होता है सीजीएसटी रूल्स होते हैं हमारे। सीजीएसटी रूल दो पार्ट होते हैं इसके, एक होता है पार्ट ए, एक होता है पार्ट बी। पार्ट ए के अंदर जो चीज़ें होती हैं वो होती हैं प्रोसीजरल, जो चीज़ें बताई होती हैं कि आपको ऐसे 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 काम करना है, डिपार्टमेंट ऐसे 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 काम करेगा, प्रोसीजरल चीज़ें आपको पार्ट ए में बताई जाती हैं। और उसके बाद जो फॉर्म्स होते हैं पार्ट बी जो होता है वो पर्टिकुलरली फॉर्म्स के लिए होता है। तो ये जितने भी फॉर्म्स हैं, जो अभी नीचे मैं आपको एक ओवरव्यू भी दूंगा सारे फॉर्म्स का, वो सारे के सारे forms CGST rule 2017 part B के अंदर डिफाइन होते हैं। मुझे इसकी ज़रूरत इसलिए पड़ी है, वीडियो बनाने का मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था, लेकिन जब मैंने आपके आंसर्स देखे तो मुझे लगा कि मुझको एक वीडियो बनानी चाहिए और आपको एक लिस्ट एटलीस्ट मैं प्रोवाइड करूं कौन कौन से फॉर्म्स होते हैं, कौन वो फाइल कर सकता है। देखिए काफ़ी सारे फॉर्म्स ऐसे होते हैं जो टैक्स पेयर के लिए नहीं होते लेकिन डिपार्टमेंट के लिए होते हैं, ऑफिसर्स के लिए होते हैं। तो हमारी वीडियोज जहां तक मुझे पता है डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स भी देखते हैं, स्टूडेंट्स भी देखते हैं और टैक्स प्रोफेशनल्स भी देखते हैं। तो इसीलिए मैंने पूरी लिस्ट बनाई है। डिपार्टमेंट के लिए भी जो फॉर्म एप्लीकेबल है वहां पे मैंने लिखा हुआ है कि अवेलेबल फॉर टैक्स पेयर, अगर वो ऑफिसर के लिए है तो टैक्स ऑफिसर के यहाँ पर टैक्स ऑफिसर ऑफिशियल लिखा होगा, और फिर उसकी डिस्क्रिप्शन यहाँ पे लिखी है कि क्यों वो फॉर्म यूज किया जाता है। जैसे कि आ, मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, चलो उसका आंसर देते हैं। रजिस्ट्रेशन जब आप कैंसिल कराने के लिए जाएंगे तो कौन सा एप्लीकेशन आपको फाइल करनी है, तो चलिए मैं आंसर दे देता हूं। GST REG 16 होती है जो कि एप्लीकेशन फॉर कैंसिलेशन के लिए टैक्स पेयर को मूव करनी होती है। तो यहां पर आप GST REG 16 देखेंगे, सो यहां पे देखिए GST REG 16 जो है फॉर टैक्स पेयर को फाइल करना होता है application for cancellation of registration. तो यानी आपका करेक्ट आंसर जो है इस वाले क्वेश्चन के अंदर जो मैंने आपसे पूछा था, इस वाले में आपका करेक्ट आंसर जो होना चाहिए था वो GST REG 16 होना चाहिए था, जो कि ओनली 17% लोगों ने आंसर दिया था, बाकी 65% लोगों का आंसर बिल्कुल ही गलत था। और आपने कमेंट में क्या दिया, आप कमेंट को एडिट मत करना प्लीज़, जो दे दिया कोई बात नहीं, सीखो, लर्निंग से ही एक्सपीरियंस मिलता है। चलिए, और दूसरा मेरा क्वेश्चन आपसे ये था, रिफंड से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, ASMT से रिलेटेड क्वेश्चन था। चलिए मैं इसका पहले आपको आंसर दे देता हूं। सो ASMT 14 जो होता है, ASMT 14 इशू करना होता है जब एक अनरजिस्टर्ड पर्सन की स्क्रूटनी की जाती है। अब यहां पर आप देखेंगे बहुत सारे लोगों ने ASMT 10 दिया हुआ है क्योंकि उन्होंने सुना ही खाली ASMT 10 है, बहुत कम इशू होते हैं ASMT 14। लेकिन जब एक अनरजिस्टर्ड पर्सन की स्क्रूटनी एंड असेसमेंट किया जाता है तो वहां पर डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट इशू करता है ये फॉर्म, टैक्स पेयर इशू नहीं करता, डिपार्टमेंट इशू करता है। और ASMT 14 जो कि मात्र 4% लोगों ने जिसका करेक्ट आंसर दिया था, तो वो 4% को मेरी तरफ से थम्स अप है कि उन्होंने जो है इस क्वेश्चन को भी ध्यान से पढ़ा और आंसर जो है सही से दिया। मुझे नहीं पता 4% नाम नहीं पता चलता है किसका है, बट यस मोस्टली 80% अप्रॉक्स जो लोग हैं उन्होंने गलत आंसर यहाँ पर दिया था। चलिए, तो ये आंसर भी आपको मिल गया होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। खैर ASMT के फॉर्म्स आपको नीचे मिल जाएंगे, असेसमेंट के जो फॉर्म्स होते हैं वो ASMT के होते हैं। सो ASMT 14 जो होता है, 14 जो होता है, ये देखिए ASMT 14 जो है वो टैक्स ऑफिसर इशू करता है show cause notice for assessment under section number 63। Sir section 63 किसके लिए होता है? अनरजिस्टर्ड पर्सन की असेसमेंट की जाती है सेक्शन 63 के अंदर। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा था कि भाई ये जो फर्म है ये फर्म कैंसिल हो चुका है, इसका जीएसटी नंबर 6 महीने पहले, यानी आज की डेट में इसका सिचुएशन क्या है, ये एक अनरजिस्टर्ड फर्म है और अनरजिस्टर्ड फर्म का ये कौन सा सेक्शन में असेसमेंट होती है? सेक्शन 63 में असेसमेंट होती है। और सेक्शन 63 के लिए जो फॉर्म हमारा आता है वो कौन सा फॉर्म है? ASMT 14 जो है वो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर था, क्योंकि देख लो क्या हालात है। चलिए तीसरा क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। तीसरा क्वेश्चन हमारा रिफंड से रिलेटेड था। यहाँ पर चलो बहुत बढ़िया, 56% लोगों ने यहाँ पर करेक्ट बिल्कुल आंसर दिया है और करेक्ट आंसर RFD 02 होता है। RFD zero one आप, जीरो वन आपकी एप्लीकेशन होती है रिफंड की और उसकी एक्नॉलेजमेंट आपको RFD 02 के अंदर मिलती है और यहाँ पे आपसे एक्नॉलेजमेंट ही पूछी हुई थी। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे, मैं आपको रिफंड का दिखा देता हूँ एक बार।
रिफंड के सेशन अगर आप हमारे कोर्स आपने लिया हुआ है, रिफंड के सेशन मैंने वहाँ पे एडिट कर दिए हैं, ऐड कर दिए हैं, तो वो आप जो है एक्सेस कर सकते हैं। तो रिफंड के सारे सेशन आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। practical सेशंस कुछ रहते हैं, वो भी मैं इस वीक में या नेक्स्ट वीक में अपलोड कर दूंगा। बाकी जो है टॉपिक्स आपको कोर्स के अंदर मिल जाएंगे, चेक कर लेना अगर आपने हमारे GST, ITR, TDS या फिर जीएसटी वाले कोर्स में एनरोल कराया हुआ है। ये रहा जी, देख लीजिए RFD 02, ये रहा RFD 02, acknowledgement of the application of refund. तो ये था इसका करेक्ट आंसर। इसी तरीके से गाइज ये जो पूरी PDF है ये मैं आपको नीचे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, अपनी टेबल पर रखिएगा और पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए टैक्स ऑफिसर वाले नहीं तो एटलीस्ट टैक्स पेयर वाले फॉर्म्स, अगर आप एक टैक्स प्रोफेशनल हैं तो ये टैक्स पेयर वाले फॉर्म्स तो आपको पता ही होने चाहिए। अगर आप जीएसटी ऑफिसर या डिपार्टमेंट से हैं तो आपको ये ऑफिशियल वाले फॉर्म्स भी पता होने चाहिए। और मेरे हिसाब से तो अगर आप एक एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो सारे फॉर्म्स ही आपको पता होने चाहिए, चाहे वो एक्सपर्ट, चाहे वो टैक्स प्रोफेशनल के लिए हो, चाहे टैक्स पेयर के लिए हो, या फिर वो डिपार्टमेंट के लिए हो। डाउनलोड कर लीजिएगा, पढ़िएगा, एक दो बार इनको रिवाइज कीजिएगा, ज़रूरी होते हैं फॉर्म्स पता होना। प्रोसीजरल पार्ट होता है, देखिए जब आप practical पार्ट करते हैं तो आपको प्रोसीजर्स भी पता होने चाहिए, उनके अंदर के जो फॉर्म्स होते हैं वो भी आपको पता होने चाहिए। आशा करता हूँ गाइस आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तीन क्वेश्चंस मैंने आपके साथ डिस्कस किए, तीनों के आंसर्स भी मैंने आपको दे दिए हैं। कमेंट्स को एडिट बिल्कुल नहीं करना, कोई दिक्कत नहीं अगर आपने गलत आंसर दिया है तो कुछ चीज़ सीखी होगी आपने, इसको डाउनलोड करके पढ़ना एक बार, दो बार, तीन बार, आपकी नॉलेज में जो है पक्का पक्का एनहांसमेंट और इंप्रूवमेंट होगी। सो गाइज, और अच्छा जाते जाते 80% लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, फाइनेंस और Taxation की लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारे चैनल FinTaxPro को। मैं विवेक मिलता हूं आपको अगले सेशन में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.